देख लीजिए सेवन ए का क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। अब ये जो फिफ्थ और सिक्स्थ है दोनों भाई बहन भाई बहन है और अच्छे क्वेश्चन है, ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम में आने का चांस है। सो ये क्वेश्चन में क्या किया जाता है, two one six zero, two ratio और ए, थ्री रेशो और बी, फाइव रेशो और सी, दो पार्ट्स हैं क्वेश्चन के। तो पहले तो आपको ए बी सी निकालना है, पहले आपको ए बी सी निकालना है, पहले आपको ए बी सी निकालना है और उसके बाद three ratio और ए, टू रेशो और माइनस बी और फाइव रेशो और माइनस सी निकालना है। नहीं समझ में आया भाई? क्वेश्चन समझ आया या नहीं आया? टू वन सिक्स जीरो जो है वो इक्वल है टू रेशो और ए, थ्री रेशो और बी, फाइव रेशो और सी। तो पहले पार्ट में गुरुजी बैठिए, काम कीजिए, चिंता मत कीजिए, वो सारा दिन वैसे भी बैठा रहता है, वो खड़ा रहेगा तो अच्छा ही है। तो पहले पार्ट में आपको ए बी सी की वैल्यू निकालनी है। एक बार आप ए बी सी की वैल्यू निकाल लेंगे, फिर आपको थ्री रेशो और ए, टू रेशो माइनस बी और फाइव रेशो माइनस सी की वैल्यू निकालनी है। मित्रों समझ आया? ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है। इसका जो भाई है वो one nine six zero is equal to two ratio और ए, फाइव रेशो बी, सेवन रेशो सी है, और फिर calculate the value of two ratio minus A, seven ratio B, five ratio minus C है। पहला क्वेश्चन मैं आपको बताऊंगा, सेकंड क्वेश्चन आपको होमवर्क में करना पड़ेगा अगर आपकी इच्छा है। नहीं समझ में आया? नहीं इच्छा तो बता कीजिए, पढ़ कीजिए। अब किया कैसे जाता है? किया ऐसे ही जाता है, जो लेफ्ट हैंड साइड में टू वन सिक्स जीरो है उसके फैक्टराइजेशन की जाती है, प्राइम फैक्टराइजेशन की जाती है। उसी तरह वन नाइन सिक्स जीरो की भी आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। नहीं समझ में आया? वन नाइन सिक्स जीरो की भी आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। बात समझ आई? तो ऐसे क्वेश्चंस में जो टू वन सिक्स जीरो है that will be equal to two raise power something, three raise power something और फाइव रेस पावर समथिंग। वो जो समथिंग होगा वो ए बी सी के इक्वल होगा। उसी तरह one nine six zero would be equal to two raise power something, five raise power something और सेवन रेस पावर समथिंग। वो जो समथिंग होगा वही ए बी सी होगा। नहीं समझ में आया? अरे मैडम समझ लो, लेक्चर अवेलेबल है ऑनलाइन। नहीं समझ आया? कंसेप्ट समझ लीजिए कैसे किया जाता है। जैसे टू वन सिक्स जीरो है, टू वन सिक्स जीरो की प्राइम फैक्टराइजेशन आप कर रहे हैं, समझ आया? तो प्राइम फैक्टराइजेशन आप कर रहे हैं, आपको राइट हैंड साइड में उसने हिंट ऑलरेडी दिया हुआ है कि उसमें तीन फैक्टर होंगे, टू, फाइव और थ्री। जब आपने प्राइम, प्राइम फैक्टराइजेशन की तो टू वन सिक्स जीरो किसके इक्वल आ गया? Two raise power four into five into three raise power three. नहीं समझ में आया? अब इसको कंपेयर करेंगे आप two raise power A, three raise power B और फाइव रेस पावर सी से। जब आप कंपेयर करेंगे तो ए बी सी की वैल्यू आएगी। सिमोन जी आपको समझ आ रहा है? हल्की हल्की नींद आ रही है या आधे सो भी चुके हो या बस सर बस थोड़ी सी शर्म है, मैं तो गिर भी लुढ़क जाऊँ अभी सो जाऊँ। नहीं समझ में आया मैडम आपको समझ आया? अब जब कंपेयर करेंगे तो ए की वैल्यू किसके इक्वल आई? फोर के। बी की वैल्यू किसके इक्वल आई? थ्री के। और सी की वैल्यू किसके इक्वल आई? वन के। ये आपको समझ आया नहीं आया? अभी भी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ, अभी पार्ट वन हुआ है। पार्ट टू में आप क्या करने वाले हैं, जो थ्री रेशो और ए, टू रेशो माइनस बी और फाइव रेशो माइनस सी है, वो आपका आता है थ्री रेशो फोर, टू ratio minus three और फाइव रेशो माइनस वन। इसको कैलकुलेट करेंगे।
इसको कैलकुलेट करेंगे तो एट्टी वन अपॉन फोर्टी आपका आंसर आएगा। Three nine twenty seven eighty one two cube eight five forty, eighty one upon forty आपका आंसर आएगा। सुखी जी कोई डाउट है? अगर आपको मेरी बात समझ आ रही है तो उसी तरह वन नाइन सिक्स जीरो का भी आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे। वन नाइन सिक्स जीरो की भी आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, ए बी सी की वैल्यू आएगी, सेकंड पार्ट में ए बी सी का आ, डालेंगे और आंसर आपका आएगा। नहीं समझ में आया? नाइस।